अध्युज़ जब दिडियमे की मीटिंग में कई एहम फैसले लिए गए जिससे दिली के लोगों की जिंदगी पत्री पे लोटे और पढ़ाई लिखाई से लेके लोगों का रोजगार लोगों के कामकाजित तक सब पत्री पे लोटे तो इसके लिए साथ महतपूर्ण फैसल से डीडियमी की मीटिंग में लिए सबसे पहले तो इसकूलों के संबंध में है कि स्कूल अब अगले हफते से खोले जाएंगे मंडे से साथ तारिक से नवी से बारवी के स्कूल खोल दिये जाएंगे और धीरे-धीरे क्यूंकि अब कोविट केसिस भी कम हो गए हैं और साथ- नवी से बारवी के एज के बच्चों के vaccination में भी काफी progress हो गई है दिल्ली में तो धीरे-धीरे अभी तो हाला कि नवी से बारवी के लिए hybrid classes जारी रहेंगी स्कूल खोल दिये जाएंगे साथ-तारिक से लेकिन hybrid classes जारी रहेंगी online classes भी जारी रहेंगी और धीरे-धीरे हम इ online classes ही चलें लेकिन फिलहाल साथ तारिक से नवी से बारवी के स्कूल खोलेंगे और वो hybrid classes भी चलती रहेंगी उनकी आठ्मी class या उससे नीचे नर्सरी से आठ्मी class तक के स्कूल उसके अगले हफते से खोल दिये जाएंगे अगले मंडे से यानि की चौदे तारिक से आठ्म स्कूल को खोलने की और ये सुनिश्चित किया जाएगा कि नर्सरी से आठ्मी तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए जो भी teachers आएंगे वो चाहे गौर्मेंट स्कूल में हो या प्राइवेट में वो सब के सब vaccinated होने चाहिए उन सबने vaccine लगवाई होनी चाहिए दूसरी बा इसलिए आज ये फैस्टा लिया गया कि इस मंडे से यानि साथ तारिक से दिल्ली के सभी colleges भी खोल दिये जाएंगे और अब colleges को कहा गया है कि वो offline classes चलाएंगे अब उनकी online classes नहीं चलेंगी बलकि सबके सब अब offline classes चलाएंगे colleges के लिए भी ज़रूरी होगा कि वो अपना online class बंद करके offline mode में आएं साथ तारिक से ये system चालू हो जाएगा Monday से यही system skill के जितने institutions हैं ITIs, Polytechnic उन सब पे भी लागू होगा वो भी सब साथ तारिक से खोलती जाएंगे coaching institute भी साथ तारिक से खोलना allowed होगा नाइट कर्फ्यू में अभी नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा लेकिन उसका time अब 11 बज़े से होगा पहले 10 बज़े से होता था अब नाइट कर्फ्यू 11 बज़े से सुरू होगा सभी रेस्टोरेंट्स जो अभी 10 बज़े तक allowed थे लेकिन उनको 10 बज़े के बाद कर्फ्यू के चक्कर में जल्दी बंद करा दिया जाता था पुलिस भी उनको जल्दी बंद करा दिती थी तो अब ये निने लिया गया है कि सभी रेस्टोरेंट्स 11 बज़े तक खुलने allowed होगे 11 बज़े से night curfew होगा लेकिन 11 बज़े से पहले किसी रेस्टोरेंट को forcefully बंद नहीं किया जाएगा 11 बज़े तक सभी रेस्टोरेंट्स संचालित हो सकेंगे तीसरा एक एक निने ये लिया है कि सभी offices अब 100% allowed होगे अभी तक 50% की capacity में allowed किया गया था अब सभी government और private offices 100% capacity के साथ function कर सकेंगे जिम, spa और swimming pool ये भी अब खोल दी है अलाव होंगे मंडे से तो जो जिम संचालिकों की मांग थी spa वालों की और swimming pool वालों की मांग थी और खास्तोर से जो बच्चे competition की तयारी कर रहे हैं अगरा के लिए उनके लिए बड़ी मुसिवत थी तो अगले मंडे से साथ तारिक से जिम, spa और swimming pool भी खोल दिये जाएंगे allowed हो जाएंगे साथ साथ जो exhibition लगती है बी टू बी exhibition लगती है बिजनिस टू बिजनिस exhibition लगती है तो exhibition आयजित करना भी अब allowed होगा तो इस तरह से यह महत्मूर्ण फैसले इसले लिए गए ताकि कोविट केस अब धीरे-धीरे जैसे कम हो रहे हैं तो जिन्दगी पट्री पे लोटे लोगों का व्यापार भी आगे बढ़े और पढ़ाई भी आगे बढ़े लेकिन इसमें सबसे महत्मूर्ण और नर्सरी से आठटमी के स्कूल 14 फरवरी से खुल जाएंगे स्कूल में अभी hybrid classes ही रहेंगी online class भी चलेगी और offline भी चलेगी लेकिन colleges मंडे से खुल जाएंगे और फिर अब उनको offline classes क्लासिज करने के लिए कहा जाएगा ओनलाइन क्लासिज वो केवल ऑफ्लाइन क्लासिज करें स्किल्प पॉलिटेखनिक आई टिय वगरा सब खुल जाएंगे कोचिंग इस्टिटूट सब खोलती जाएंगी यह आपके कि और कि